लास्ट हमने exercise 1.1 की थी अब हम आगे continue करते हुए exercise 1.2 करने जा रहे हैं जो है हमारे number lines एहला question है represent these numbers on the number line इन numbers दिया हुआ आपके साथ ने 7 by 4 और दूसरा दिया minus 5.6 इसे हमें number line पर show करना जैसा कि आपको दिख रहा है कि 7 upon 4 में यह numerator और यह denominator numerator denominator से क्या है बड़ा है ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं पहले divide करते हैं तो 7 में जब 4 का divide करेंगे तो यह आएगा 1 से 3 by 4 it means यह जो number line पर represent होगा वो 1 से तो बड़ा होगा लेकिन 2 से क्या होना चाहिए छोटा तो इसे हम कहां लेंगे 1 और 2 के बीच में और 1 और 2 के बीच में भी हम इसके कितने पार्ट गरेंगे 4 पार्ट यह first पार्ट second पार्ट third पार्ट और यह fourth पार वन को जैसे कि हम ले सकते हैं 4 by 4 इसके बाद में next पार्ट को 5 by 4 इसके बाद को 6 by 4 इसके बाद को 7 by 4 वो इस 2 कौम क्या ले सकते है 8 by 4 तो यह आएगा हमारे पास कितना 2 हमें represent करना है 7 by 4 को तो यह हमारा 7 by 4 दूसरा question है minus 5 by 6 अब यहाँ पर हमारे पास उल्टा है यहाँ numerator denominator से छोटा है ऐसी इस्तिति में जो value होती है वो या तो 0 से 1 या 0 से minus 1 के बीच में होती है वो depend करता है question पर यहाँ question में हमारे पास minus है तो यह value 0 से minus 1 के बीच में lies करेंगे अब इसमें हमारे पास numerator में total कितने पार्ट दिया denominator में total पार्ट दिया में 6 तो 6 पार्ट करेंगे तो 0 को लिख सकता हूँ 0 by 6 फिर यह 1 पार्ट, 2nd, 3rd, 4th, 5th और last 6 पार्ट को minus 6 upon 6 या यह हो जाएगा minus 1 अब यह minus 5 upon 6 minus 4 by 6, minus 3 by 6 minus 2 by 6, minus 5, 1 by 6 हमें रिप्रजेंट करना है 5 by 6 तो यह हमारा 5 by 6 है question number second similarly, रिप्रजेंट करना है minus 2 upon 11, minus 5 upon 11 and minus 9 upon 11 on the number line अब यहां पर भी हमारे पास क्या है numerator, denominator से क्या है छोटा है, यहां पर देख लीजिए denominator 11 है, numerator minus 2, minus 5, minus 9 तो इसका मंदब यह भी हमारे पास 0 से minus 1 के बीच में लाइस करेंगे तो 0 को लिख सकता हूँ, 0 upon 11 और minus 1 को लिख सकता हूँ, minus 11 upon 11 क्योंकि minus 11 में 11 का डिवाइट करने पर क्या हैगा, minus 1 अब इन दोनों के बीच में, 0 और minus 11 के बीच में numbers, minus 10, minus 9, minus 8 minus 7, minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1 और अप और में सब के क्या है, 11 और यह परजेंट करना है, minus 2 upon 11 तो इह हमारा minus 2 upon 11 minus 5 upon 11, तो इह minus 5 upon 11 और 9 upon 11, तो इह हमारा 9 upon 11 क्योंकिन नम्बर आता है, हमारे पास अब थर्ड राइट, 5 लेशन नम्बर which are smaller than 2 यह कोशन में बोल रहा है, कि 2 से छोटी, 5 परी में संख्याय लिखिए, तो आपको पता है 2 से छोटी परी में संख्याय के लिए अगर मैं एक number line बढ़ाओ, तो यह 0 है 0 के यहाँ पर 1, 2 इस तरह minus 1, minus 2 तो 1 और 2 के बीच में क्या होगा, 1 and a half, यानि 3 by 2 0 और 1 के बीच में half, 0 minus 1 के बीच में minus half, और minus 1 और minus 2 के बीच में minus 3 by 2 यानि minus 1 and a half, हमें कहा लेनी है less than, smaller than 2 लेनी है, तो smaller than 2 यानि 2 से छोटी तो यह सारे के सारे 2 से छोटी यह इन फाइनल तक चलेगे, तो 2 से छोटी में पांच लेनी है, तो 3 by 2 1, 1 by 2 0 और यह minus 1 बाटती है यह 5, 2 से छोटी क्या हो जाएगी smaller numbers next question आता हमारे पास find 10 national number between minus 2 upon 5 और 11 upon, 1 upon 2 minus 2 upon 5 and 1 upon 2 अब minus 2 upon 5 और 1 by 2 के बीच में हमें 10 national number लेनी है, वैसे तो 2, 5, सबसे पहले हम denominator लेनी company number का calcium लेते है, तो 2 और 5 का 15 आएगा तो इधर भी हमें 10 मनाना है, इधर भी हमěं 10 मनाना है, यानि इसके भी हमें denominator में 10 मनाना है और इधर भी 10 मनाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगी इधर 2 से multiply करेंगा, इधर 5 से होगा क्या, उपर बनेगा minus 4 और इधर मेरे पजाएगा 5 तो मेरे पास minus 4 और 5 के बीच में 10 national number lies नहीं करते हैं तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा इससे थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा तो denominator को बढ़ाने के लिए मैंने क्या कर दिया इधर भी 20 बनाने लिता हो इधर भी 20 तो 20 बनाने के लिए 5 को 4 से multiply है तो उपर नीचे multiply है और इससे 20 बनाने के लिए 10 से उपर नीचे multiply है अब होगा क्या उपर बढ़ेगा minus 8 upon 20 इधर बना 10 upon 20 अब denominator same है अब minus 8 और minus 10 के बीच में खूब सारी नमर्स आएगी माइनस 7, minus 6, minus 5, minus 4, 3, 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 से लेकर 9 तक अब हमें इसमें से कोई भी 10 बनाने लेनी है तो इन में से कोई भी 10 बनाने हम चोज़क कर सकते है तो यह हमारा क्या हो जाएगा answer question number 5 question number 5 हमारा है find 5 rational number between कह रहा है हमें कि पहले संग question दिया है 2 by 3 और 4 upon 5 के बीच में हमें 5 rational number लेनी है तो 5 rational number लेने के लिए हम क्या करते हैं जैसे मैं आपको बता दिया कि हमें देखना पड़ेगा कि नीचे वाले जो denominator है अगर मैं इसका LCM निकालो तो 15 आएगा 15 से इधर multiply 15 नाने के लिए इधर 5 से multiply 5 से multiply पर यह क्यार है इदर 3 से इधर 3 से इधर तो मेरे पास आजाएगा 10 और तो 10 और 12 के बीच में 1 rational number आएगी तो हमें ज़्यादा रेशनल में में के लिए सोचना पड़ेगा तो मैंने क्या किया तो तू नीचे 60 बनाना है तो 60 बनाने के लिए मैँने क्या करना है 20 से इदन नीचे multiply और उपर भी स्धिप्ला और इदन 60 बनाने के लिए 12, 5, 60 होता है तो 12 की नीचे multiply और उपर भी और अपन में क्या 60, we can choose any 5 rational number in this number, then we can write 41 upon 60, 42 upon 60, 43 upon 60, 44 upon 60 and 45 upon 60. अब 5th के question number 2nd, minus 3 by 2 into 5 by 3, और 3rd question 1 by 4 into 1 by 2, student अपने आप करेंगे, मतलब do it yourself. question number 6 में आते हैं, write 5 rational number greater than minus 2, अब ये question बोल रहा है, कि minus 2 से बड़ी 5 rational number आपने को लिखने हैं, तो आपको पता है कि ये number line है, तो number line पर इतर जीरो है, तो 0 को left hand side में minus 1, minus 2, minus 3 चलेगा, इधर 1 और 2 चलेगा, अब आपको पता है कि 0 और 1 के बीच में half, 1 और 2 के बीच में 1 and a half, जिसे हम 3 by 2 लिखते हैं, similarly 0 और minus 1 के बीच में minus half, minus 1 और minus 2 के बीच में आएगा, minus 1 and a half, हमें क्या लेना है, minus 2 से greater लेनी है, minus 2 से greater के लिए हम plus की तरफ चलेगे, तो plus हमें चलना है, यानि right hand side में, तो ये आएगा, minus 3 by 2, minus 1, minus 1 by 2, 0, 1 by 2, 1, 3 by 2, 2, हमें any 5 लिखनी है, तो any 5 में में ले लिए, minus 3 by 2, minus 1, minus 1 by 2, 0 or 1 by 2, या मारा answer हो गया, अब इसी तरफ पर आपको question number 7, find 10 rational number between 3 upon 5 and 3 by 4, एक example, write any 3 rational number between minus 2 and 0, example number 7, find any 10 rational number between minus 5 upon 6 and 5 upon 8, और example number 8, find a 2 rational number between 1 by 4 and 1 by 2, आप अपने आप करेंगे, swim करेंगे, thank you.